In a triangle ABC, side AB has the equation this and the side AC has the equation this. If the midpoint of BC is 5, 6, then the equation of BC. देखो ट्रायंगल ABC के अंदर ABC के अंदर AB has the equation, AB की इक्वेशन क्या है? Two x plus three y equal to twenty nine और बी सी ए सी की क्या इक्वेशन है? X plus two y equal to sixteen. तो ये मेरा जो पॉइंट है ना वो टेन कॉमा थ्री है, ten comma three. If mid point of B C, B C का जो mid-point है, BC का जो mid-point है, if the mid point of B C is five comma six then the equation of B C, हमसे BC का इक्वेशन पूछा है। देखो यहाँ पर है ना, आप क्या करो, x को अल्फा ले लो। अगर आपने x को अल्फा ले लिया तो y कितना आ जाएगा, y आ जाएगा मेरे पास twenty nine minus two alpha upon three, और यहाँ पे जो बी एक्स है उसको बीटा मान लो आप, तो बीटा लिया तो y कितना हो जाएगा sixteen minus beta divided by two. ठीक है, अब देखो यहाँ से मेरे पास एक इक्वेशन तो क्या बन रही है, अल्फा और बीटा इसके अंदर सेटिस्फाई होंगे ना, अल्फा इसमें सेटिस्फाई होगा, ठीक है, और यहाँ से मेरे को क्या मिल रहा है, देखो alpha plus beta, alpha plus beta by two, ये mid-point है हमारा, तो ये कितना हो जाएगा टेन, और यहाँ से twenty nine minus two alpha upon three plus sixteen minus beta upon two equal to में ट्वेल्व। तो यहाँ से अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा की वैल्यू यहाँ से डालो टेन माइनस बीटा, तो यहाँ पे टेन माइनस बीटा डाल करके बीटा की वैल्यू आ जाएगी, फिर अल्फा आ जाएगा, और अल्फा बीटा आने के बाद में हम क्या कर सकते हैं, इक्वेशन ऑफ BC लिख सकते हैं। ठीक है, तो कैलकुलेशन ही है और कुछ भी नहीं है इसके अंदर। ठीक है, तो कैलकुलेशन करने के बाद में बी ऑप्शन आपको मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ से फाइंड अल्फा एंड बीटा, ठीक है, अल्फा और बीटा आएँगे ना जैसे ही, तो जैसे ही आपके अल्फा और बीटा आ गए इसके अंदर पुट कर लेना और टू पॉइंट फॉर्मूले से निकाल लेना। ठीक है।